तो मैं Ashwini Sharma स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि पहले क्लास में इरिगेशन में, इसके ठीक पहले वाली क्लास में मैंने आपको बताया था, स्टार्ट किया था एक टॉपिक बेसिकली, कौन सा, वेल्स के बारे में, ठीक है। और वेल्स में जब मैं आप लोगों को पढ़ा रहा था तो मैंने बताया था कि वेल्स कितने टाइप के होते हैं। उसमें मैंने आपको बताया था किसके किसके बारे में, मैंने बताया था आपको कि सैलो वेल्स क्या होते हैं, सैलो वेल्स क्या होते हैं, सैलो वेल्स। और दूसरा मैंने आपको बताया था उसमें कि डीप वेल्स क्या होते हैं, ठीक है, डीप वेल्स क्या होते हैं। और इन दोनों के बारे में डिटेल डिस्कशन भी मैंने आप लोगों से कर लिया था कि सैलो वेल और डीप वेल में अंतर क्या है, और इनमें ये ये भी स्पष्ट किया था, था कि जरूरी नहीं है कि डीप वेल ज़्यादा गहरा हो और सैलो वेल कम गहरा हो। मैंने ये बताया था आप लोगों से कि जो सैलो वेल होती है वो केवल जो धरती के भीतर पहली पारगम्य परत होती है उसी का पानी अपने अंदर लेती है। वैसा वेल जिसमें केवल एक पारगम्य परत का पानी आता है, एक एक्वीफर का पानी आता है, उसको सैलो वेल कहते हैं। जबकि जिसमें कई अपारगम्य, कई पारगम्य परतों का पानी आता हो, यानी कई एक्वीफर्स का पानी आता हो जिसके अंदर, उसको डीप वेल कहते हैं, ठीक है। ये दोनों मैंने आपको बता दिया था। अभी परतों के बारे में भी पूरी जानकारी मैंने पिछले लेक्चर में दे चुका देख चुका हूँ, दे चुका हूँ पूरा। तो आप अगर उसको नहीं देख सके अभी यहाँ तक तो प्लीज पहले उसको देख लीजिए, ताकि आपको एक्वीफर क्लियर हो कि पानी के जो मिट्टी के अंदर लेयर्स होती हैं जिनमें पानी रुकता है, किनमें पानी नहीं रुकता है, उनके बारे में आपको सही सही जानकारी पूरी मिल जाएगी, तभी ये पढ़ने में आपको अच्छा रहेगा, ठीक है। अब दूसरा और तीसरे नंबर पे हमने जो वेल के बारे में बताया था, वे बताया था कि क्या होते हैं ट्यूबवेल, ट्यूबवेल, और फिर मैंने आपको बताया था आर्टेजियन वेल, ठीक है ना, आर्टेजियन वेल। तो मैंने आपसे बताया था कि इस पर तो ट्यूबवेल के बारे में हम लोग को डिटेल में पढ़ना है, हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले हम लोग आर्टेजियन वेल के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है। आर्टेजियन को एक और नाम देते हैं हम लोग, इसको कहते हैं हम लोग फ्लोइंग वेल। फ्लोइंग वेल क्या होता है ये, कई बार इन पे शॉर्ट नोट लिखने के लिए आ जाते हैं कि आर्टेजियन वेल क्या होता है, इसको समझाइए। तो देखिए सबसे पहले समझिएगा, कहीं भी कोई पहाड़ी या घाटी हो, जैसे मान लीजिए हमने बताया था कि मिट्टी के अंदर कई तरह की परतें होती हैं। सपोज करिए कि कोई पहाड़ी इस तरीके से है, इसके नीचे कोई घाटी है और घाटी के दूसरे तरफ फिर से पहाड़ी है, मतलब एक तरफ पहाड़ी है दूसरी तरफ, और यहाँ ये पूरा घाटी बन रहा है, ठीक है। अब घाटी में जैसे ये लेयर आई होगी, ये मिट्टी की, पूरी मिट्टी की ही लेयर तो होती है, तो मान लीजिए ऊपर एक कठोर चट्टान है, ये पूरी ये पूरी कठोर चट्टान है। कठोर चट्टान का मतलब हुआ सॉलिड रॉक का है पूरा, और इसके कुछ अंदर नीचे दबा हुआ ये जो सॉलिड रॉक की लेयर है पहाड़ी की, इसके कुछ अंदर दबा हुआ है कौन, कौन दबा हुआ है इसके अंदर, एक एक्वीफर लेयर ऐसे दबी हुई है, ठीक है, एक्वीफर लेयर ऐसे दबी हुई है। और फिर इसके नीचे क्या है, फिर इसके नीचे एक सॉलिड रॉक की लेयर है इस तरीके से, सॉलिड रॉक की लेयर इस तरीके से है। तो ये बताइए, इस तरीके से सोचा जाए तो इसमें ये किसकी लेयर है, ये सॉलिड रॉक की लेयर है, मतलब ये एक्विक्लूड या एक्विफ्यूज होगा, मतलब एक तरह का इम्परवियस लेयर होगा, ये इम्परवियस लेयर होगा, ये भी इम्परवियस लेयर होगा, ठीक है। लेकिन ये बीच वाली लेयर जो होगी, यहाँ से यहाँ तक की जो लेयर होगी, उसमें पानी फ्लो कर रहा है। और पानी कैसे फ्लो करेगा बताइए, ऐसे नीचे ही नीचे के डायरेक्शन में फ्लो करेगा ना, इस टाइप से नीचे के डायरेक्शन में पानी फ्लो करेगा पूरा, ठीक है। और इधर से भी पानी कैसे फ्लो करेगा, नीचे के डायरेक्शन में फ्लो करेगा। तो कुल मिला जुला के जानिए, जब दोनों तरफ से पानी यहाँ पर आने लगता है ना, तो पानी इकट्ठा होने लगता है यहीं पे इकट्ठा, और वो भी जब ऊपर की कई दूर से आने वाले पानी का प्रेशर जब पड़ता है तो इस जगह पर हाई प्रेशर जनरेट हो जाता है, इस जगह पर हाई प्रेशर जनरेट हो जाता है और पानी चाहता है कि हम बाहर निकल जाएं, तोड़ दें इसको। तो कई बार ये करता क्या है कि इस लेयर को ऐसे तोड़ करके पानी क्या होता है, ऐसे ऊपर उछल जाता है, काफी हाइट तक पानी क्या होता है, उछल जाता है। मतलब जब इस टाइप से होता है कि दोनों तरफ से पानी का प्रेशर पड़ता है तो पानी ऐसे निकल करके तेजी से ऊपर की ओर उछल जाता है, और इससे ये जो कुआं बनता है जो किसको तोड़ देता है, इस लेयर को तोड़ करके एक कुआं बना यहाँ पे, और ये पानी निकलने की दर तब तक तेजी से निकलती रहेगी जब तक प्रेशर रहेगा। जब धीरे धीरे प्रेशर कम होने लगेगा तो यहाँ पर इसमें जाके पानी क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो ये जो कुआं बनता है एक ना इनके बीच में, ये कुआं जिसमें से पानी पहले तो तेजी से निकलता है, अगर प्रेशर बना रहेगा तो पानी लगातार निकलता रहता है। कई आर्टेजियन वेल हैं जिनमें लगातार पानी का अभी भी प्रवाह क्या है, बना हुआ है, और कई ऐसे होते हैं जिनसे निकल करके फिर धीरे धीरे पानी यहीं पर रुक करके इसमें इकट्ठा होने लगता है बीच में, इस तरीके से इस कुएं में ऐसे पानी इकट्ठा होने लगता है। तो इस कुएं को जो तेजी से तोड़ के, इसको हिंदी में कहते हैं ना पाताल तोड़ कुआं, हिंदी में क्या कहते हैं आर्टेजियन वेल को, पाताल तोड़ कुआं। तो इसका खास बात क्या है, ये पाताल तोड़ने का मतलब क्या हुआ, ये धरती का लेयर तोड़ करके बाहर निकलता है। तो इस बने हुए कुएं को हम लोग क्या कहते हैं, आर्टेजियन वेल, आर्टेजियन वेल कहते हैं। और पानी के इस प्रवाह को क्या कहते हैं, आर्टेजियन फ्लो, ठीक है ना। पानी के इस प्रवाह को जो गुरुत्व के विपरीत दिशा में ऊपर की तरफ प्रेशर के कारण ऊपर उड़ जाता है, इसको हम लोग आर्टेजियन फ्लो कहते हैं, ठीक है, आर्टेजियन फ्लो। आई होप आपको तीनों कुएं के बारे में समझ में आ गया कि सैलो क्या है, डीप क्या है, आर्टेजियन क्या है, ठीक है। अब तीनों कुएं के बारे में अगर आप लोगों ने समझ लिया है तो अब हम लोग चर्चा करते हैं ट्यूबवेल पे। लेकिन ट्यूबवेल पे चर्चा करने से पहले, क्योंकि देखिए ट्यूबवेल जो है मैं बता दूं क्या है, ट्यूबवेल का मतलब होता है ट्यूब का वेल, और ट्यूब मतलब होती है नली, ट्यूब मतलब क्या होती है, नली। तो जब भी हम लोग कोई भी हैंडपंप बनाते हैं, समरसेबल लगाते हैं, या फिर कोई भी ऐसी जो लोहे की या प्लास्टिक की पाइप को अंदर फिट किया जाता है और उसकी मदद से पानी बाहर निकाला जाता है, तो उसको ट्यूबवेल कहते हैं। समझ में आ रही बातें? ट्यूबवेल मतलब क्या है, जब भी किसी पाइप या किसी चीज को फिट किया जाता है जमीन के अंदर, उसकी मदद से, चाहे हैंडपंप हो, ट्यूब आप समरसेबल लगवा रहे हो, या कोई भी ऐसी व्यवस्था जिसमें ट्यूब डाली जाती है, जमीन के अंदर ट्यूब डाली जाती है यानी नली डाली जाती है, पाइप डाली जाती है और उसकी मदद से पानी को बाहर निकालते हैं, तो उसको हम लोग ट्यूबवेल कहते हैं। तो ट्यूबवेल का इतना ही परिभाषा है। हालांकि इसको अलग से पढ़ना है कि टाइप्स ऑफ ट्यूबवेल कितने कितने होते हैं और उनका क्या लाभ और हानि है। इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन ये आता है कि इसकी लाभ और हानियां बताइए ट्यूबवेल का। ट्यूबवेल का मतलब आप समझ गए, घर में आपके जो हैंडपंप लगा है वो क्या है, एक तरह का ट्यूबवेल है। आपके घर में अगर समरसेबल लगा है तो वो क्या है, एक तरह का ट्यूबवेल है। तो इनके बारे में अभी डिटेल में तो पढ़ना है, लेकिन ट्यूबवेल क्या है ये तो आप समझ गए। तो चारों कुएं, तो पहले हम लोग कुएं के बारे में जनरल चीजें समझ लेते हैं जो ये कुएं होते हैं। अगर इस तरीके से हम कहें कि सैलो वेल जो होते हैं, जो उथले कुएं होते हैं, असल में देखिए होता क्या है, अगर जनरल आप समझेंगे ना तो मिट्टी की ये लेयर है, ठीक है। कुआं कैसे बनता है, ये मिट्टी में कई सारी लेयर्स हैं, ठीक है। तो जब भी बारिश वगैरह होती है, इस टाइप से बारिश होती है या अगल बगल से कहीं से पानी रिसता है, तो वो रिस करके नीचे छनता है। अब मान लीजिए यहाँ पर जैसे पानी, यहाँ पे मान लीजिए ऐसे, इसको ऐसे समझिए, ठीक है, यहाँ पर एक चीज को समझिएगा, यहाँ से पानी अगर इस तरीके से इसके अंदर पहुंचा तो पानी रिसता है धीरे धीरे इसके अंदर, धीरे धीरे रिसता है और रिस करके ये इसमें जब गिरता है, और ये वाली लेयर जो है वो एक, ये लेयर जो होती है ना, ये एक इम्परवियस लेयर है, ठीक है, इम्परवियस लेयर है। कैसी लेयर है, इम्परवियस लेयर है, ठीक है। तो जब पानी इसमें से गिरता है ना तो इस पे रुकने लगता है, ऐसे इस पर रुकने लगता है, ठीक है। तो ये अपना लेवल इस टाइप से क्या किया हुआ है, मेंटेन किया हुआ है पूरा। समझिएगा जरा इन चीजों को, इसका जरूरत पड़ेगा आगे आपको। लेकिन ये जानते हैं आप कि कहीं ना कहीं आउटक्रॉप से ये इस वाली लेयर में तो पहुंचेगा ही पानी, पानी जो है कहीं ना कहीं से इसमें पहुंचेगा। क्यों? क्योंकि आगे जाके ये लेयर्स आपस में, जब तक नीचे वाली, ये अगर एक परवियस लेयर है, ये एक परवियस है, इम्परवियस है, ये भी कैसी है, परवियस है, तो जब तक ये इसमें पहुंचेगा नहीं तब तक इसमें नहीं भरेगा। सबसे पहले इस लेयर में पानी पूरा फिल होगा, पूरा पानी इस लेयर में क्या हो जाएगा, फिल हो जाएगा, और जब इसमें जरूरत नहीं पड़ेगी तब इसमें रुकना शुरू होगा। तो जब आदमी कोई कुआं खोदता है ना, तो वो कुआं ऐसे खोलता है पूरा, इस टाइप से कुआं निकलता है, ठीक है। तो कुएं में पानी का लेवल जो होता है ना, जो कुआं होता है, जब ऊपर से आप देखते हैं कभी कुएं में, तो कुएं में जो पानी का लेवल होता है, ये लेवल वो ग्राउंड वाटर टेबल के बराबर ही होता है, ग्राउंड वाटर टेबल के बराबर होता है। यानी कुएं में जो पानी का तल होता है वो ग्राउंड वाटर टेबल के बराबर होता है। जब पानी धीरे धीरे सूखने लगता है ना, तो इस लेयर में पानी पूरा गायब हो जाता है, और जब इसके नीचे अब पूरा पानी इसमें से गायब हो गया है, तो अब क्या होगा, इस कुएं में पानी बचेगा ही नहीं। लेकिन अगर इस कुएं को और गहरा खोदा गया होता कि यहाँ तक पूरा खोद दिया गया होता, तो इसका पानी, इसका पानी अगर रहता तो इसका भी पानी इसमें आता, इसमें आता, नहीं तो इसमें तो पानी होता ही। तो आप जब भी जान लीजिए कि कुएं में अब ये यहाँ तक अगर होता तो इसको हम लोग डीप वेल कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें इस लेयर का और इस लेयर का दोनों जगह का पानी आ रहा है। केवल यहीं तक अगर कुआं खोदा गया है ऐसे, जिसमें केवल इसी लेयर का पानी आ रहा है, तो समझ लीजिए क्या है, सैलो वेल है, ठीक है। तो एक चीज जान लीजिए, जब भी कुएं से पानी वगैरह की बात की जाती है तो सिस्टम तो यही है। इसके वजह से क्या होता है, तो आपको एक जनरल बात समझ में आ गई कि कुएं में पानी का तल ग्राउंड वाटर टेबल के बराबर होता है। अगर ग्राउंड वाटर टेबल नीचे जाएगा तो कुएं में पानी का तल घटेगा, अगर ग्राउंड वाटर टेबल ऊपर जाएगा तो कुएं में पानी का तल बढ़ेगा। ये तो बातें समझ में आ गई होंगी। अब अगर ये समझ में आ गई है तो कुछ इनसे जुड़े हुए जो बातें हैं, जो इसके टर्मिनोलॉजी है, उसको हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं क्या है। कई बार पूछता है कि कुएं की लब्धि क्या होती है, यानी यील्ड क्या होता है इसका, ठीक है, उसको समझ लेते हैं कि क्या होता है कुएं से जुड़ी हुई लब्धि उसका या उसका पानी देने की क्षमता, जिसको यील्ड ऑफ वेल कहते हैं। तो कई सारी टर्मिनोलॉजी है। सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं term term used for wells, मतलब वे टर्म्स जो वेल्स के लिए प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। वो टर्म्स कौन कौन से हैं? सबसे पहला टर्म आता है हम लोग का यील्ड ऑफ वेल, ठीक है ना। इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं कुएं की लब्धि, कुएं की लब्धि या कहते हैं कुएं की क्षमता। क्षमता और लब्धि क्या है या यील्ड क्या है उसको पहले समझ लीजिए, उसके बाद ये बार बार क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में, मैं आपको बार बार याद दिला रहा हूँ कि एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। कुएं की क्षमता या लब्धि क्या होती है? अच्छा एक बात बताइए, आप कुएं से पानी ले रहे हैं, ठीक है, किस रेट से आप पानी ले सकते हैं? अगर बहुत तेजी से आप कुएं से पानी निकालने लगे तो पानी उसमें से सूख जाएगा, पानी उसमें से क्या होगा, सूख जाएगा। अब यहाँ पर इसको ध्यान से समझिएगा कि मैं कैसे कैसे सूखेगा कुएं से पानी। एक चीज जान लीजिए पहले ध्यान से, उसके बाद तभी वो चीज समझ में आएगी क्या है। अगर आप कोई कुआं ऐसे खोदते हैं इस टाइप से, ये गहरा कुआं है, इसमें अभी खाली उसी को जूम किया हूं कुएं वाले हिस्से को, ये मान लीजिए कोई पारगम्य परत है, पारगम्य मतलब जिसमें कुआं खोदा गया है, और कुएं में जब हम लोग बात करते हैं ऐसे, तो कुएं में पानी इसका भरा हुआ है किसका बताइए, इसी लेयर का पानी इसमें भरा हुआ है। मान लीजिए ये आपका ग्राउंड लेवल है और ये आपका ग्राउंड वाटर टेबल है, ठीक है ना। तो ग्राउंड लेवल मतलब जमीन पे हैं आप यहाँ से, अब जब देखेंगे तो इसमें पानी यहाँ तक भरा हुआ है कुएं में, ठीक है। तो एक बात बताइए, सिंपल सी बात बताइएगा कि इस कुएं में पानी, इसी लेयर का पानी तो इसमें आता होगा ना। अगर हम इसको तेजी से पानी को खाली करना शुरू कर दें, बहुत तेजी से पानी को खाली करना शुरू कर दें, इससे पंप वगैरह लगा के पानी निकालना शुरू कर दें, तो क्या इस लेयर का पानी इसमें भरेगा नहीं इकट्ठा होके? फिर एक चीज जान लीजिए, कुएं से आप जितना पानी निकालेंगे ना, भरना भी शुरू हो जाएगा ये इसमें। कैसे भरेगा? ये अगल बगल इस कुएं में जो लेयर बनी हुई है पानी की, उसमें फटाफट क्या होता है, ये पानी भरने लगता है। तो अगर पानी भरना है तो कैसे भरेगा कि अगल बगल की पारगम्य पर, तो जैसे ही आप इसमें से पानी खींचेंगे, इसमें पानी का लेवल क्या होगा, ऐसे डाउन होगा, ऐसे पानी का लेवल क्या होगा, ऐसे डाउन होगा, और डाउन होगा तो फिर पानी इकट्ठा करके सब बराबर कर देंगे थोड़ी देर में। लेकिन कहीं आपने जैसे इसके भरने की एक दर होगी, इसमें भरने की दर का मतलब होता है कि किस रेट से इसमें पानी भरा जा रहा है। अगर आप उससे तेज रेट से निकालने लगे पानी को तो फिर भर नहीं पाएगा और कुआं खाली हो जाएगा। लेकिन एक चीज जान लीजिए, अगर आप खूब तेजी से पानी को, बड़ा वाला समरसेबल आपने लगाया और खूब तेजी से पानी को निकाल दिया, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद छोड़ देंगे ना, तो धीरे धीरे इस लेयर से पानी फिर इकट्ठा होकर कुएं में पानी अपने आप मेंटेन हो जाएगा। जब भी आप किसी कुएं से बहुत तेजी से पानी निकाल लेंगे तो थोड़ी देर के लिए तो सूखेगा वो, लेकिन थोड़ी देर बाद अगर ग्राउंड वाटर टेबल है वहां पे, तो थोड़ी देर बाद क्या करेगा, अपने आप को मेंटेन कर लेगा पूरी तरीके से। समझ में आ रही है बात आपको? ये थोड़ी देर बाद अपने आप को क्या कर लेगा, मेंटेन कर लेगा। तो एक चीज जान लीजिए यहाँ पे, यहाँ पे लब्धि क्या होती है? लब्धि का मतलब होता है आप किस रेट से कुएं से पानी निकाल रहे हैं उसका दर, ऐसी दर जिससे मतलब जिस रेट से कुएं में पानी आता है। एक्चुअली लब्धि देखिए क्या होती है कि जब आप पानी निकाल रहे हैं, ठीक है, तो उस रेट से ही पानी निकालें कि कुएं में पानी की कमी ना होने पाए। मतलब जिस रेट से इधर से मिल रहा है उसी रेट से निकले, मतलब आने की दर कुएं में और जाने की दर बराबर है, तो उस समय लब्धि लेने की दर हो सकती है। लेकिन वास्तव में लब्धि मतलब कि कुएं से पानी ले, लेने की दर जो है, कुआं से, किसी भी कुएं से जो पानी ली जाती है उसकी दर कि कितने लीटर प्रति सेकंड निकाल सकते हैं। अगर एक सेकंड में पंद्रह लीटर इसमें आ रहा है और एक सेकंड में आप पंद्रह लीटर निकाल रहे हैं, तो कुएं की जो लब्धि होगी वो क्या होगी, पंद्रह लीटर प्रति सेकंड। लेकिन आप निकालने की दर को तो बढ़ा सकते हैं, आप निकालने की दर को बढ़ा सकते हैं, लेकिन आप इसमें आने की दर को नहीं बढ़ा सकते, वो तो प्रकृति करेगी। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, आप कुएं से पानी तेजी से निकालेंगे तो ये नहीं कि सर की लब्धि बढ़ गई, लब्धि बढ़ने का मतलब होता है पानी कुएं की क्षमता बढ़ जाना। और कुएं की क्षमता मतलब आप बड़ा मोटर लगा देंगे तो कहेंगे सर हम एक सेकंड में 20 लीटर पानी निकालेंगे। तो दोस्त एक सेकंड में आप 20 लीटर निकाल रहे हैं, लेकिन उसमें फीलिंग नहीं हो पा रही है 20 लीटर की। तो वास्तव में लब्धि क्या होती है, कुआं जितनी तेजी से अपने आप को फिल करता है, जिस रेट से कुएं में पानी आ सकता है ना, वो उसकी लब्धि होती है। और हम भी उसी रेट से निकालें तभी ठीक है। अगर हम आने से ज्यादा खींचने की दर लगा देंगे कुएं से तो वो कुआं जल्दी ही क्या होगा, सूख जाएगा। मैं आपको एक एग्जांपल समझाऊं आपका, देखते हैं। कई बार आपके घरों में जब हैंडपंप गर्मियों में ज्यादा तेजी से आप चला देते हैं तो उसमें से गंदा पानी आने लगता है, जिसमें टर्बिड होता है। टर्बिड मतलब, टर्बिड वाटर का मतलब क्या होता है, उसमें टर्बिडिटी हाई हो जाती है, उसमें सिल्ट आने लगती है, उसमें मिट्टी आने लगता है। तो उस समय होता क्या है, अब बताइए, ये कुएं, अब ये कुएं की जगह अगर हैंडपंप होता, मैं हैंडपंप पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा, लेकिन अब झटके में सुन लीजिए कि अगर ये हैंडपंप होता और हैंडपंप में क्या होता है, प्रेशर से पानी आता है, तो अगर आप हैंडपंप से ऐसे पानी निकालते हैं इस टाइप से, इस टाइप से अगर कुएं से पानी हैंडपंप से निकालते तेजी से, आप मान लीजिए निकाल रहे हैं, ठीक है, तो ये हैंडपंप क्या करता है, ध्यान समझिएगा, ये हैंडपंप क्या करता है, यहाँ में इसमें भी वही होता है, हैंडपंप में भी, हैंडपंप में आप क्या करते हैं कि ये पानी में डूबा रहता है, आप उसमें ऐसे हैंडल वैंडल लगा के सक्शन जनरेट करते हैं, सक्शन जनरेट करते हैं, और इस हैंडल को चलाने से यहाँ से आप उसमें से पानी निकालना शुरू कर देते हैं। यही तो आप करते हैं। तो जब आप इसमें से पानी निकालेंगे और इतना तेज निकालने लगे कि ये बेचारा पानी सूखने लगा, पानी सूखता है तो होता क्या है, जब इसमें पानी नहीं बचेगा ना तो नीचे कीचड़ बचता है। जैसे पानी आ, आ, होता क्या है, जब आप एक्चुअली नया नया पंप धंसा हो तो याद करिए, जब एकदम नया हैंडपंप धंसता है तो पहले दो तीन दिनों तक वो बड़ा ही उसमें से कीचड़ निकलता है, मिट्टी निकलता है। कहता है जो हैंडपंप धंसाने वाला कहता है इसको चलाया जाएगा, दो तीन दिनों तक हैंडपंप चलाएंगे, उसके बाद धीरे धीरे साफ पानी आएगा। तो कैसे साफ पानी आता है, जब हैंडपंप चलाते हैं ना तो वो आप देखिए ये हैंडपंप है पूरा, ये गया यहाँ, यहाँ पूरा यहाँ मिट्टी में धंसाया गया है। जब इसको चलाया जाएगा तो इसमें से ये सारा गंदा पानी और खींच खींच के अपने अगल बगल, अपने अगल बगल ऐसे इस टाइप से एक गड्ढा बना लेगा, एक गड्ढा बना लेगा, ठीक है ना। ये गड्ढा कैसे, ये खींच खींच में इस देखिए ध्यान से, जब हैंडपंप को आप इस तरीके से चलाएंगे तो ये अपने अगल बगल का मिट्टी जो है ना ऐसे खींच खींच के ऊपर निकाल देगा, निकाल देगा तो यहाँ पर एक गड्ढा बनाएगा। इस गड्ढे को हम लोग कोटर कहते हैं। इस गड्ढे को हम लोग क्या कहते हैं, कोटर कहते हैं। और कोटर जब, कोटर में से जब सारा कचरा निकल जाता है, ये हैंडपंप जहाँ धंसता है नीचे ना, शुरू में जब उसको चलाते हैं तो अगल बगल की पूरी मिट्टी को हटा करके वो अपना एक कोटर बना लेता है। तो कोटर जो यहाँ पे है उसमें केवल अब क्या इकट्ठा होगा, पानी, कोई कीचड़ नहीं रहेगा इसमें, केवल पानी। क्यों? क्योंकि मिट्टी तो सारा, आप कहीं पे कोई सपोज करिए एकदम ऐसे लबालब भरा हुआ कीचड़ है, और कीचड़ के बीच से आप थोड़ी मिट्टी हटा दीजिए तो देखिएगा अगर कीचड़ वाली मिट्टी है तो आप एक काम करिए उसमें से मिट्टी हटाइए कहीं से, तो देखेंगे अगल बगल की मिट्टी का पानी रिस के उसमें भर जाएगा गड्ढे में। तो वही चीज यहाँ पर होता है, जब यहाँ पर ये पानी इसमें भर जाता है तो हैंडपंप से आप क्या करते हैं, चलाते हैं और वही पानी वो खींच के, और जैसे जैसे आप चलाते हैं ये खाली होता है तो ये फिर से आके भर जाता है उसी गड्ढे में। तो इस गड्ढे में लगातार पानी क्या होता है, भरता रहता है और ऊपर से खाली होता है। लेकिन अगर आप तेजी से इसको चला देंगे तो इस गड्ढे का पूरा पानी गायब हो जाएगा, अब फिर वापस से वो कीचड़ देने लगता है। तो कहते हैं लोग कि थोड़ा देर छोड़ दीजिए फिर साफ हो जाएगा पानी। तो थोड़ा देर जब इसको छोड़ा जाता है ना तो ये पानी धीरे धीरे इसमें इसमें से निकलते निकलते क्या होता है, साफ होने लगता है। समझ में आ रही बात? क्यों? अच्छा ये बताइए, थोड़ा देर छोड़ देंगे तो निकलना बंद हो गया पानी का, और फिर इसमें धीरे धीरे गड्ढे में पानी भरना शुरू हो गया। तो गर्मियों में अक्सर ऐसा होता है कि जब भी हैंडपंप को तेजी से, आप ग्राउंड वाटर टेबल काफी नीचे हो जाता है, पानी बचता नहीं है, तो आप तेजी से चलाते हैं, थोड़ा बहुत पानी देता है, उसके बाद गंदा पानी देने लगता है। तो कहते हैं रुक जाइए, और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा क्या होता है, पानी जब भर जाए तब निकालिए, तब साफ पानी आएगा, ठीक है ना। तो ये तरीका होता है हैंडपंप का। कुएं में भी वही कहानी है कि कुआं, कुएं में पानी रिश्ता रहता है, इसमें प्रेशर से नहीं निकाला जाता है, लेकिन जब काफी नीचे जाता है तो पानी में कीचड़ बनने लगता है, साफ पानी आपको नहीं मिल पाता। समझ में आ रही होंगी चीजें आपको, आई होप सब समझ में आ रहा होगा यहाँ पे। तो अब एक चीज यहाँ पर देखिएगा, यील्ड क्या है समझ में आ गया आपको कुएं का। यील्डिंग का मतलब होता है कुएं में पानी भरने की दर जो है वही उसकी क्या कहलाती है, यील्डिंग कहलाती है। समझ में आ गया होगा यील्ड क्या है। अब यील्ड पता कैसे करेंगे, तो यील्ड समझ में आ गया होगा कि किसी भी कुएं के पानी देने की क्षमता ही उसकी यील्डिंग कहलाती है। किसी भी कुएं के पानी देने की क्षमता ही उसकी यील्डिंग कहलाती है। आई होप ये आपको यील्ड वाला टॉपिक क्या होगा पूरा समझ में आ गया होगा। तो ठीक है, अब आगे देखिएगा यील्ड निकालने की क्या विधियां कौन कौन सी हैं। यील्ड निकालने की जो विधियां होती हैं वो लगभग दो तरह की विधि होती है, ठीक है ना। दो तरह की विधि क्या क्या है, कौन कौन सा होता है। एक पंपिंग मेथड होता है, एक रिक्यूपरेटिंग मेथड होता है। रिक्यूपरेटिंग मतलब होता है कि आ, बता देता हूं मैं, पंपिंग मेथड क्या होता है पहले उसको समझ लीजिए। तो यील्ड ऑफ वेल में होता है पहला, मतलब यील्ड ऑफ वेल क्या समझ लो, तो उसको कैसे निकालें, कोई कुआं है आप कैसे जानेंगे कि उसमें जो है उसकी यील्डिंग क्या है या उसका यील्ड क्या है। तो पहला होता है हम लोग का पंपिंग मेथड, ठीक है। कौन सा मेथड होता है, पंपिंग मेथड।
आप एक काम करिए पंपिंग मेथड में कुछ नहीं करना है, एक कुएं से तेजी से पानी निकालिए। पानी जब तेजी से इसमें से निकालेंगे तो पानी का लेवल अचानक क्या होगा, गिर जाएगा ऐसे, जितना रहेगा उससे नीचे चला जाएगा पानी का लेवल, फटाक से पानी का लेवल उससे क्या हो जाएगा, फटाक से नीचे चला जाएगा। हालांकि लेवल यहाँ तक रहना चाहिए था ग्राउंड वाटर टेबल के कारण, लेकिन पानी निकलने की वजह से पानी का लेवल क्या हो गया, उसमें डाउन हो गया। कितना डाउन हुआ, ये इतना डाउन हो गया, उसमें से पानी का लेवल क्या हुआ, यहां से घट के यहाँ चला गया। अब एक चीज पर ध्यान रखें, विशेष ध्यान रहे आपका, कि जब खींचेंगे तेजी से तो फिर पंपिंग के रेट को स्लो करिए। मतलब अच्छा यहाँ पहुंचा पानी, ठीक है, तो पानी आप निकाल रहे थे, अगर अभी और तेजी से निकालते आप, और तेजी से निकालते तो फिर क्या होता, ये पानी और नीचे जाने लगता। तो आप थोड़ा पंपिंग का, पंपिंग का मतलब होता है पानी को बाहर खींचना, पंपिंग के रेट को स्लो करिए। लाइक पहले अगर आप 20 लीटर पर सेकंड निकाल रहे थे तो आप 19 करिए, फिर 18 करिए, फिर 17 करिए। देखिए कि अगर हम 15 कर दे रहे हैं, अगर 15 कर दे रहे हैं तो पानी का लेवल इसी पर रुक जा रहा है, नीचे नहीं जा रहा। 15 की दर से पानी कंटिन्यू आ रहा है। अगर हम 20 की रेट से निकाल रहे थे, मतलब पर सेकंड अगर 20 लीटर निकाल रहे थे तो ये धीरे धीरे डाउन हो रहा था लेवल कुएं में, ठीक है। लेकिन जब हम धीरे धीरे घटा के लेवल को 15 कर दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, 15 पर ये हो रहा है कि ये यहीं पर रुका रह रहा है। इसका अर्थ हुआ कि जब हम 15 लीटर पर सेकंड निकाल रहे थे तो कुएं में भी 15 लीटर पर सेकंड आ जा रहा था। लेकिन जब हम 20 निकाल रहे थे ना, जब हम शुरू में 20 निकालना शुरू किए तो ये तो 15 ही दे रहा होगा, अरे बाहर से इसमें से पानी 15 लीटर पर सेकंड भर रहा है, आप 20 लीटर निकाल रहे हैं तो हर सेकंड आप 5 लीटर एक्स्ट्रा ले ले रहे हैं। मतलब 15 की रेट से भर रहा है और आप 20 की रेट से निकाल रहे हैं तो एक्चुअली आप हर सेकंड 5 लीटर एक्स्ट्रा पानी क्या कर रहे हैं, निकाल ले रहे हैं। ये सब एग्जाम्पल है, तो इसको समझिए। जब यहां से डाउन होगा इसका लेवल और एक जगह पर जब हम स्पीड को 15 लीटर पर सेकंड पर मेंटेन करते हैं यानी डिस्चार्ज को, तो हम लोग देखते हैं कि ये स्थिर हो जाता है। तो इसका मतलब हुआ कि हम जो इस समय 15 की रेट से निकाल रहे हैं उसी रेट से पानी उसमें भर रहा है। इसका मतलब कुएं की जो लब्धि है वो 15 लीटर पर सेकेंड है। ये लीटर की जगह मीटर क्यूब में भी हो सकता है, इतना छोटा अमाउंट नहीं रहेगा कुएं का। एक चीज जान लीजिए, ये हमने एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया, ये इतना छोटा नहीं होता है, ठीक है। तो कुएं की लब्धि क्या होती, कैसे निकालेंगे कि जब भी पंपिंग करते हैं हम लोग तेजी से, कुछ देर बाद पंप की रेट को स्लो करना शुरू करते हैं, तो जिस रेट पर पंप पानी का लेवल उसमें घटता नहीं है, पानी का लेवल उसमें घटता नहीं है, उसी पंपिंग रेट को हम लोग कुएं की यील्डिंग मान लेते हैं, या होती है, मानना क्या है, होती है।
बावजूद भी करने।
अब दूसरा मेथड है आपका रिक्यूपरेटिंग मेथड। दूसरा मेथड है रिक्यूपरेटिंग मेथड, यानी इसको हिंदी में कहते हैं, इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं, हिंदी में इसका नाम है पुनर्प्राप्ति विधि। पुनर्प्राप्ति विधि का मतलब क्या होता है, ध्यान समझिएगा जरा कैसे। अच्छा मान लीजिए यही तो पता करना था इस दोनों ही मेथड में, लब्धि में हम लोग को क्या पता करना था, ये पता करना था कि कुएं में किस रेट से पानी आ रहा है, ठीक है। अब कुछ नहीं करना, इसमें कुआं है इस तरीके से, इसमें से सारा पानी तेजी से निकाल लीजिए। लाइक अगर तेजी से पानी निकाल लें हम इसमें, तो कुएं का फटाक से पानी का लेवल क्या होगा, गिर जाएगा। मान लीजिए हम इसमें से तेजी से पानी निकालें तो कुएं का लेवल फटाक से गिर के एकदम यहाँ पहुंच जाएगा, यहाँ पहुंच जाएगा कुएं का लेवल। देखिए पानी का लेवल यहाँ से गिरा है और फटाक से कुएं का लेवल कहाँ पहुंचा है, इस जगह पर पहुंच गया है, ठीक है। तो एक चीज बताइए, अगर हम तेजी से पानी को निकाल लें तो फिर से ये धीरे धीरे अपने लेवल को मेंटेन करना शुरू करेगा कि नहीं करेगा? तो आप एक काम करिए, आप जब पूरी पानी को निकाल लिए हैं तो यहाँ पर पानी रुका है ना, उस समय को नोट कर लीजिए। मान लीजिए दो बजे ऐसा हुआ, दो बजे ऐसा हुआ कि ये पानी का लेवल यहाँ पहुंच गया था, ठीक है, हमने पूरा पानी निकाल दिया। अब ये अपने आप को रिफिल करना शुरू करेगा, रिफिल शुरू करेगा। रिफिल का मतलब हुआ कि पानी धीरे धीरे भरना शुरू हुआ, तो इसको भरने दीजिए, भरने दीजिए। तो अब जब पानी फिर से कुछ ऊंचाई प्राप्त करे, लाइक यहाँ से यहाँ पहुंच गया, ठीक है ना, यहाँ से यहाँ पहुंचा धीरे धीरे, तो बताइए ये ये ऊंचाई पानी का इसने गेन कर लिया तीन बजे तक। कितने बजे तक? तीन बजे तक ऐसा हुआ कि इसने वापस से अपने आप को यहाँ पर गेन कर लिया। क्यों? क्योंकि अगल बगल का पानी इसके अंदर क्या हुआ, पहुंचने लगा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, जब पानी यहाँ से यहाँ तक पहुंचने लगे तो उस टाइम को नोट किया हमने, एक घंटे में पानी यहाँ से यहाँ पहुंचा। और इस कुएं का आपको मालूम रहेगा ना कि रेडियस कितना है, कोई भी कुएं का जब रेडियस पता है आर, तो बताइए इसमें पानी यहाँ से यहाँ तक कितना हाइट गेन किया, सपोज एच हाइट इसने गेन किया, कितने समय में, एक घंटे में। तो पानी का आयतन कितना है टोटल बताइए, तो ये सिलेंडर का आयतन होगा कि नहीं, तो pi R square into H, ये पानी का आयतन हो जाएगा। पानी का आयतन कितना हो जाएगा, pi R square into H. और ये पानी का जो आयतन है पूरा pi R square into H, वो कितने घंटे में ये प्राप्त किया है, तो कहेंगे एक घंटे में। तो आपको बताइए पानी की क्वांटिटी पता चल चुकी है मीटर क्यूब में, तो मीटर क्यूब को लीटर में चेंज करना हो तो एक हज़ार से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कि इतने लीटर पानी ये मीटर क्यूब में है। अगर आर मीटर में आपने लिया है तो ये मीटर क्यूब में आयतन आ जाएगा पानी का, pi R square into H, into thousand कर देंगे तो वन क्यूबिक मीटर में वन थाउजेंड लीटर होता है, तो थाउजेंड कर देंगे वो आ जाएगा। तो आपको इससे ये पता चल जाएगा कि इतने लीटर पानी निकला है एक घंटे में, तो फिर एक सेकंड में कितना निकलेगा ये बड़े आराम से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। समझ में आ गया? तो दो मेथड थे आपका। रिक्यूपरेटिंग मेथड का मतलब होता है पुनर्भरण विधि, पुनर्भरण का मतलब होता है वापस से रिफिल, रिफिल या पुनर्भरण करता है उससे पता चलता है। जबकि इसमें क्या होता है, पंपिंग की रेट से पता चलता है। इसमें किसका यूज किया हम लोगों ने, पंपिंग रेट। जिस पंपिंग रेट पर कुएं में जल का तल स्थिर हो जाए वही पंपिंग रेट कुएं की लब्धि होती है। और इसमें जितने समय में ये अपने आप को रिगेन कर लेता है, रिफिल कर लेता है, उस पूरे पानी के आयतन और समय के अनुपात को हम लोग लब्धि कहते हैं। मतलब दोनों तरीके से आप कुएं की लब्धि निकाल सकते हैं। थोड़ा इस दोनों मेथड को लिखने के लिए भी एग्जाम में आता है, एग्जाम्पल दे के जैसे मैं आपको समझाया हूँ वैसे ही आपको समझाना पड़ेगा। इसके लेक्चर के साथ साथ थोड़ा सा किताब और सरन देखिएगा, चीज़ें और ज़्यादा आपको क्लियर हो जाएंगी। I hope yielding of well आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरा चीज़ क्या है, यील्डिंग के बाद क्या होता है, कुएं के बारे में बहुत सारी और चीज़ें हैं, केवल यील्डिंग ही नहीं है। अब कुएं के बारे में दूसरा, ये टर्मिनोलॉजी थी केवल यील्डिंग, यील्डिंग ऑफ वेल। अब दूसरा टर्मिनोलॉजी क्या है जरा उसको समझिए। दूसरा क्या है टर्म, इसको समझिए जरा। मैं एक, एक कुआं इस तरीके से बना रहा हूं, इस टाइप से, ठीक है। ये कुआं आपका हो गया ऐसे, ये पूरा कुआं आपका है। यहाँ पर ग्राउंड वाटर टेबल था, लेकिन जब पानी निकाला जाता है कुएं में तो पानी का लेवल कुछ इस टाइप से हो जाता है। ये ग्राउंड वाटर है, ये सपोज, ये सपोज करिए ग्राउंड लेवल है, पानी का तल इसमें ऐसे था पहले, ठीक है, पानी का तल पहले ऐसे था, मतलब ये ग्राउंड लेवल है, ये ग्राउंड वाटर टेबल है नीचे वाला। लेकिन जब पानी खींचा जाता है कुएं से तो कुआं पानी जो इस तरीके से क्या होता है, ये कुएं से पानी, आप ही सोचिए, ये जमीन का तल है, ठीक है, और ऊपर बना लीजिए ताकि आपको इस पे स्पष्टता रहे थोड़ी सी। रुकिए, ये मान लीजिए ये जमीन का तल है कुएं पर, ठीक है, ये जमीन का तल है और पानी का तल जो है नीचे ये है। लेकिन आप जानते हैं जब पानी कुएं से ऐसे बाहर निकाला जाता है ना, ऐसे चारों तरफ से कोई पानी अपना निकाल रहा है, तो ये पानी का लेवल ऐसे फील होता है कुएं में। कुएं में पानी जो भरा रहता है ना, वो हमेशा ग्राउंड वाटर टेबल से थोड़ा नीचे होता है। मतलब अगर यहाँ चले जाएंगे ऐसे आप, तो यहाँ पर पानी जो है ना यहाँ तक पूरा भरा हुआ है, ऐसे पूरा पानी भरा हुआ है। लेकिन अपने अगल बगल का पानी जो है ना कुएं में रिस्क कराता है और लोग उसको क्या करते हैं, निकाल लेते हैं। तो ये एक घेरा बनाया, आप कुआं अपने चारों तरफ एक घेरा नहीं बना दिया, देखिए ध्यान से, एक कुआं यहाँ पे बोर किया गया और उस कुएं के चारों तरफ का कुछ एरिया का पानी वो अपने अंदर क्या कर ले रहा है, खींच ले रहा है। तो हमेशा इस चीज का ध्यान रखिएगा कि ये जो पानी इसके अंदर खींच करके इकट्ठा हो रहा है, ये जो घेरा बना रहा है पूरा, ये पूरा घेरा बना रहा है, उस, उस सर्कल को हम लोग क्या कहते हैं, उस सर्कल को हम लोग सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं। उस सर्कल को हम लोग, जो सर्कल जैसे मान लीजिए इसको प्लान में देखेंगे तो क्या होगा, प्लान में यहाँ पर अगर कुआं है तो इसके अगल बगल का एरिया जहां तक का पानी, जैसे देखिए यहाँ तक का पानी इस कुएं में आ रहा है, यहाँ तक का पूरा पानी इस कुएं में आ रहा है, ठीक है ना। इस सर्कल को हम लोग सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं, circle of influence, influence, circle of influence कहते हैं। इसका हिंदी नाम क्या है? प्रधान वृत्त। प्रधान वृत्त, या देखिए असल में नाम तो प्रधान वृत्त है, लेकिन इन्फ्लुएंस शब्द का मतलब आप भी जानते हैं क्या होता है, जो इन्फ्लुएंस में हो, मतलब इस कुएं के जो संपर्क में जो वृत्त है उसको सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं, ठीक है ना। इस कुएं के संपर्क में जो वृत्त है उसी को सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं, जो वृत्त है उसको सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कहते हैं, ठीक है। अब इससे एक टर्मिनोलॉजी आपको पता चल गई कि सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस क्या है। मतलब अगर आपसे पूछे लब्धि क्या है, आपने बता दिया। लब्धि के बाद आपको दूसरी चीज जो पूछी जाएगी वो पूछी जाएगी बताइए सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस क्या है। तो सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस कुएं के चारों तरफ का वो सर्कल है जिसका पानी उस कुएं में आता है। सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस यानी प्रधान वृत्त वो सर्कल, कुएं के चारों तरफ का वो सर्कल है जिसका पानी, जिस तक का पानी उस कुएं के अंदर आता है। अच्छा एक बात बताइए, अगर यहीं पर, अच्छा ये बहुत बड़ा हो सकता है, ये 100 मीटर 80 मीटर तक हो सकता है, ये जो है ना ये घेरा जो है वो 80 से 100 मीटर तक का हो सकता है। इसीलिए देखते हैं गांव में जल्दी जल्दी या कुएं नहीं बनाने चाहिए। हर ट्यूबवेल का अपना सर्कल होता है। जैसे आप पानी नीचे से समरसेबल जल्दी जल्दी जब नजदीक नजदीक लग जाता है तो बताइए सबका पानी प्रभावित हो जाता है, सबको पानी खराब मिलने लगता है। इसलिए एक हैंडपंप जहाँ धंसाया जाता था पहले दूर दूर तक धंसाए जाते थे। नुकसान क्या उसका देखिए, अगर मान लीजिए इसका सर्कल यहाँ तक है, दूसरा कुआं यहीं बीच में दूसरा भी निकाल दिया जाए तो बताइए इस कुएं फिर फिर तो ये होने लगेगा, ये इसके सर्कल को प्रभावित कर दिया, इस कुएं के सर्कल को ये प्रभावित कर दिए और इस कुएं के सर्कल को ये प्रभावित कर दिए। मतलब एक कुआं यहाँ है, दूसरा यहाँ है, दोनों एक दूसरे के सर्कल में नहीं आने चाहिए। मतलब एक कुआं अगर यहाँ बना है ना तो उसका एक घेरा बनता है जिसका पानी उसके अंदर आता है। अगर दूसरा कुआं उसी घेरे के अंदर खोद दिया जाएगा ना तो फिर वो दोनों ही कुएं बेकार हो जाएंगे, वो दोनों ही कुएं क्या हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे। इसलिए हमेशा कोशिश किया कीजिए कि सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस में दूसरा कुआं या दूसरा कोई बोरिंग ना होने पाए, ताकि उस कुएं की क्षमता प्रभावित ना हो। क्योंकि अगर दूसरा कुआं खोदेंगे ना तो पानी इसमें भी जाने लगेगा। तो हमेशा ये ध्यान रहेगा कि एक कुएं के सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस में दूसरा कुआं ना खोदा जाए। तो सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस क्या है आप लोगों ने समझ लिया। अब दूसरा चीज होता है आपका डिप्रेशन हेड। डिप्रेशन हेड का मतलब क्या होता है, जो जो फाल होता है ना, फाल का मतलब होता है जब भी कोई कुआं इस तरीके से बना, ये कुआं है तो पानी निकालने के कारण जो इसका फाल होता है हेड का, उसी को हम लोग कहते हैं डिप्रेशन हेड। डिप्रेशन Depression head, depression head का मतलब क्या होता है? शुरू में कुएं का, इसको डेफिनेशन समझ लीजिए, कुएं में शुरू में पानी का तल ग्राउंड वाटर टेबल के बराबर होता है। अगर नया नया कुआं खोदा जाए इस तरीके से, नया कुआं इस तरीके से बनाया जाए, तो उसमें जो पानी का तल होता है वो ग्राउंड वाटर टेबल के बिल्कुल क्या होता है, बराबर होता है। लेकिन जैसे जैसे इसमें से पानी निकलना शुरू होता है, इसमें पानी का तल नीचे गिरना, गिरने लगता है। इसी गिरावट को हम लोग डिप्रेशन हेड कहते हैं, ठीक है, इसी गिरावट को हम लोग डिप्रेशन हेड कहते हैं। लेकिन डिप्रेशन हेड का एक लिमिटिंग वैल्यू भी होता है। डिप्रेशन हेड का एक लिमिटिंग वैल्यू होता है कि इससे ज्यादा नीचे नहीं गिरना चाहिए इस कुएं का तल, ठीक है ना। वो आपका क्या होता है, इसका क्रिटिकल डिप्रेशन हेड क्या होता है? क्रिटिकल डिप्रेशन हेड मतलब मान लीजिए इसमें से पानी आपने निकाला, थोड़ा बहुत फाल हुआ, तो ये जो फाल हुआ ना, पानी का तल यहाँ से घट करके जब यहाँ पहुंचा तो इसको हम लोग कहते हैं डिप्रेशन हेड, डिप्रेशन हेड। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, अगर ये फाल जरूरत से ज्यादा हो रहा है जिससे कि अब प्रॉब्लम आ रही है, किसमें गंदा पानी देने लगा, बहुत ज्यादा तेज से पानी, तो हमेशा एक टर्म आता है critical depression head, critical depression, depression head मतलब अधिकतम गिरावट होता है, ये पानी का तल इससे ज्यादा नहीं गिरने देना चाहिए। क्रिटिकल डिप्रेशन हेड का मतलब होता है पानी का तल इसकी, इससे ज्यादा नहीं गिरना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, फिर कुएं में जो पानी की गुणवत्ता है वो खराब हो जाएगी। इसलिए हमेशा जो डिप्रेशन हेड होता है वो क्रिटिकल डिप्रेशन हेड से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, ठीक है। ये एक वैल्यू होती है, ऐसी बनाई जाती है ताकि इसके नीचे भाई मत गिरने दो। असल में क्रिटिकल डिप्रेशन हेड तक कभी पहुंचने ही नहीं दिया जाता है। अगर एक कुआं है जिससे सिंचाई वगैरह का बात कर रहे हैं हम लोग, तो उसको क्रिटिकल डिप्रेशन हेड तक कभी पहुंचने ही नहीं दिया जाता है। हमेशा उसका वन थर्ड से, जैसे अगर मानते हैं कि यहाँ से दस, पंद्रह मीटर की गहराई पर क्रिटिकल डिप्रेशन हेड है, तो हम उसका वन थर्ड केवल पाँच मीटर गहराई तक डाउन होने तक ठीक है, नहीं तो फिर दिक्कत में हम उसको काउंट कर लेते हैं, ठीक है। तो क्रिटिकल डिप्रेशन हेड समझ में आ गया आपको। और डिप्रेशन हेड नॉर्मल चीज है, डिप्रेशन हेड की वैल्यू कभी भी बढ़ के क्रिटिकल डिप्रेशन हेड तक नहीं पहुंचनी चाहिए। और सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस भी आपने समझ लिया। और आपको एक चीज मालूम होगा कि यहाँ पर डिप्रेशन हेड क्यों हो रहा होगा, क्योंकि आपको कोई ना कोई डिप्रेशन हेड का रीजन क्या होता है, यहाँ पर जो परकोलेशन वेलोसिटी होती है, परकोलेशन वेलोसिटी, परकोलेशन वेलोसिटी ये क्या होती है? अरे जिस दर से आप पानी निकाल रहे हैं वही परकोलेशन वेलोसिटी है। मान लीजिए पानी निकलने की जो दर है वो जैसे मैंने बताया कि पंद्रह लीटर पर सेकंड है, बीस लीटर पर सेकंड है, तो लब्धि तो वो होती है जिस पर पानी स्थिर हो जाए। लेकिन अगर आप बहुत कम निकाल रहे हैं, एक लीटर पर सेकंड नहीं निकाल रहे हैं, तो परकोलेशन रेट तो यही है, मतलब पानी निकालने की दर जो है वो यही है, ठीक है। तो परकोलेशन रेट हाई होगा तो डिप्रेशन हेड भी क्या होगा, बढ़ेगा। परकोलेशन रेट जितना हाई होगा डिप्रेशन हेड उतना ही क्या होगा, बढ़ेगा। तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि परकोलेशन हेड जो है वो भी बढ़ करके कभी भी क्रिटिकल परकोलेशन वेलोसिटी तक ना पहुंचे। क्रिटिकल परकोलेशन वेलोसिटी क्या होती है, जिस पर पानी की गिरावट बहुत तेजी से होने लगती है, ठीक है। तो परकोलेशन वेलोसिटी का मतलब, क्रिटिकल परकोलेशन वेलोसिटी का मतलब वो वेलोसिटी पानी निकलने की जिसमें जो आपका डिप्रेशन हेड है वो क्रिटिकल डिप्रेशन हेड पर पहुंचने लगे, तो फिर वो प्रॉब्लम है। तो हमेशा ध्यान रखना चाहिए परकोलेशन वेलोसिटी भी क्रिटिकल परकोलेशन वेलोसिटी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये परकोलेशन वेलोसिटी बढ़ती है तभी डिप्रेशन हेड बढ़ता है। अगर परकोलेशन वेलोसिटी बढ़ करके क्रिटिकल परकोलेशन वेलोसिटी पर पहुंचने लगेगा तो फिर डिप्रेशन हेड भी बढ़ करके क्रिटिकल डिप्रेशन हेड तक पहुंचने लगेगा। तो आई होप ये सब आपको चीजों को समझ में आ गया। अब एक चीज आता है यहीं पर, cone of depression. Cone of depression ये अगला टर्म है आपका। मान लीजिए ये सब नंबरिंग मैं नहीं कर रहा हूं, जैसे दूसरे नंबर पे इन्फ्लुएंस ऑफ सर्कल लिख दिया, तीसरे नंबर पे आप ये लिख लीजिए, चौथे नंबर पे क्रिटिकल डिप्रेशन लिख लीजिए, पांचवें नंबर पर पर्कुलर वेलोसिटी लिख लीजिए। अब छठे नंबर पे अगर आप नाम लें, छठे नंबर पर अगर आप नाम लें तो मैं आपको लिख दूं कोन ऑफ डिप्रेशन। सब एक ही से यार रिलेटेड है, बहुत अलग अलग नहीं है, एक चीज समझ गए सब समझ में आ जाएगा। कोन ऑफ डिप्रेशन का मतलब ये बताइए, ये एक शंकु नहीं बन रहा है, ये जो सर्कल और इस कुएं को मिला रहा है ऐसे, ये शंक्वाकार आकार में देखेंगे तो ये पूरा गोलाई है ऐसे, ये ऐसे गोलाई और गोलाई आके यहाँ पर कोने पर मिल रही है। तो ये जो एक शंकु बना रहा है ऐसे शंकु, उसी को कोन ऑफ डिप्रेशन कहते हैं। जो डिप्रेशन हो रहा है उसकी वजह से एक कोन बन रहा है और उसी को कोन ऑफ डिप्रेशन कहते हैं। तो कुएं से जुड़ी हुई ये सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं कि कुएं, इसमें सब सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं आपके, ठीक है। तो आप जब भी इनको पढ़िएगा इस लेक्चर को तो टर्मिनोलॉजी को अपने बुक से एक बार रिवाइज भी कर लीजिएगा, ठीक है ना, कि कुएं कितने टाइप के होते हैं मैंने बताया, और कुएं से जुड़ी हुई टर्म्स, हमने जो टर्म्स होते हैं उनको भी मैंने समझा दिया आपको। अब अगला टॉपिक जो आप लोग का स्टार्ट करूंगा मैं, वो ट्यूबवेल के बारे में स्टार्ट करूंगा। ट्यूबवेल की लाभ और हानियां बहुत ज्यादा पूछता है, और ट्यूबवेल कितने टाइप के होते हैं, उसका इंस्टॉलेशन कैसे किया जाता है, इंस्टॉल कैसे करना है। मैंने जनरल बातें ट्यूबवेल के बारे में बता दी। जब भी आपको कुछ ना समझ में आए ना तो बेसिक हमेशा याद रखो यार। ट्यूबवेल का नाम लोगे और एक्वीफर्स का नाम लोगे, धंसाना मैंने अभी थोड़ी देर पहले हैंडपंप को धंसा के बताया, तो आपको थोड़ा थोड़ा तो आइडिया लग गया होगा कि ट्यूबवेल धंसाने में क्या क्या चीज़, आप कैसे धंसेगा, उसमें पानी कैसे आएगा, डिटेल तो बाद में जानेंगे, लेकिन काफी हद तक जानकारी आपको इससे मिल गई होगी। आई होप समझ में आ गई होंगी चीजें। तो नेक्स्ट लेक्चर का इंतजार करिए, जल्दी ही मैं थोड़ा लेट हो जा रहा हूँ, लेकिन नेक्स्ट लेक्चर जल्दी ही लाऊंगा। तब तक के लिए अपने दोस्तों तक लेक्चर को पहुंचाते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, धन्यवाद।